इरान हो, यमन के हूती हो, तुर्की हो, सीरिया हो, मिसर हो या जॉर्डन हो हिजबुल्ला को इसराइल की मार से बचाने की ताकत इस वक्त किसी में नहीं है क्योंकि इस्राइल ने मोराल ग्राउंड बना रखा है कि हिजबुल्ला इस्राइल के अस्टिट के लिए चिनौती है और इस ग्राउंड पर अमेरिका इस्राइल के साथ खड़ा है लिबनान इसराइल में युद्ध छिड़ता है यानी इसराइल टैंक लेकर लिबनान में घुमता है तो ये पहली वार नहीं होगा दोहजार च्छे में हिजबुल्ला और इसराइल का आमना सामना हो चुका है 2004 में हुए साइनिकों की अदला बदली में अपने दो साथियों को नहीं शोड़ने के बाद 2006 में हिजबुल्ला ने दो इसराइली साइनिकों को उठा लिया और उससे बदले में अपने तीन साथियों को रिहा करने की मांग की इस मांग को इसराली ने अपनी बैज़स्टी माना इसके बाद इसराली ने लेबनाउं में ह्हवाई हमले किये और लेबनाई के खिलाफ युद्ध शेड़ दिया इसके बाद हज़वला ने इसराली सैनी को इसरा को अपनी मिसायलों से निशाना बनाया जिने इसराइली डिफेंस सिस्टम डिटेक्ट करने में असमर्थ था इस युद्ध के दौरान इसराइल अर्बो डॉलर खर्च करने के बाद भी कोई सफलता हासिल नहीं कर सका दुनिया की सबसे मजबूत टैंक कही जाने वाली टैंक को भी हिजबुला ने नश्ट कर दिया और तीन हेलिकॉप्टरों, बीस टैंकों और एक लड़ाकु पोत को नश्ट कर दिया इसे युद्ध में इसराइल को हिजबुला ने अपनी सैन शम्ता का बेहतरीन प्रदशन करते हुए इसराइल को पहली बार हार का सुआच चकाया था इसके बाद से हिजबुला को इरान के बाद अपना सबसे बड़ा दुश्मन मानता है सवाल है क्या 2,024 में युद्ध हुआ तो हिजबुल्ला इस्राइल को सबक सिखाने की सूरत में है इस सवाल का जवाब आपको दोनों देशों की ताकत की तुलना से साफ हो जाएगा लिबनान के पास एक्टिव सेने संख्या है मात्र असी हजार इसराइल के पास है एक लागती हत्र हजार यानी दो गुने से जादा इसराइल के पास रिजर्व फोस चार दशमलो छे पाँच लाग है जबकि लिबनान के पास है ही नहीं इसराइल के पास 80,000 जवानों की पैरा मिलिटरी फोर्स है जबकि लिबनान के पास सिर्फ 25,000 जवानों वाली पैरा मिलिटरी फोर्स है इसराइल के पास 601 एरक्राफ्ट है जबकि लिबनान के पास सिर्फ 78 इस्राइल के पास 241 fighter aircraft है जबकि लिबनान के पास एक भी नहीं इस्राइल के पास 32 dedicated attack aircraft है वहीं लिबनान के पास सिर्फ 9 है इस्राइल के पास transport aircraft 86 है जबकि लिबनान के पास एक भी नहीं इस्राइल के पास 126 helicopters हैं लिबनान के पास सिर्फ 60 इसराइल के पास 2200 टैंक्स हैं लिबनान के पास सिर्फ 361 इसराइल के पास 300 मुबाइल रॉकेट पोजेक्टरस हैं लिबनान के पास सिर्फ 30 2864 बख्तरबन वाहन हैं इसराइल के पास 48 एरपोर्ट से हैं जब कि लिबनान के पास सिर्फ 8 ही हैं इसराइल के पास 5 बंदरगाह हैं जब कि लिबनान के पास सिर्फ 2 इतनी लंबी चोड़ी संख्या बताने के पीछे का मकसद है कि एक दम क्लियर तोर पर समझा जा सके कि कौन किस पर भारी है लेकिन 2006 के जंग के दोरान भी इसराइल ताकत के प्रदर्शन में लेबनान पर भारी था जब नतीजा इसराइल के पक्ष में नहीं निकला इस वक्त हिजबुल्ला मत्थ पुर्व की सबसे मजबूत और प्रशिक्ठिंग सेनाओं में से एक है और इसराइल चारों और से शर्त्रों से खीरा देश रहे नितर्याहु की दिमाग में ये भी साफ है कि 2006 के बाद हिजबुल्ला से बदला पुरा करने का यही वक्त है लेकिन इस बदले की चाहत में दोनों और से होने वाली मौतों की तादाद कितनी होगी ये बतापना मुश्किल है लिबनान में 17-18 सितंबर को पेजर और वाकिटाकी में धमाके हुए थे इनमें 37 लोगों की मौत हो गई थी और 2300 से जादा लोग घायल हुए थे हजबुला ने इन हमलों के लिए इसराईल को जिम्यदा ठहराया है